श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मैं पायल सैनी अपने YouTube चैनल आज के उपाय में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम बात करें पूजा में या नवरात्रि में कलश स्थापना क्यों की जाती है, कलश स्थापना में या कलश में किन किन देवी देवताओं का वास होता है, कलश स्थापना की विधि और सामग्री, इनके बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में नवरात्रि और अन्य सभी पूजा में कलश स्थापना सर्वमान्य होती है। हमारे हिंदू धर्म में किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले कलश स्थापना करने का विधान है। शास्त्रों में कलश को पूजा के स्थान पर बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है। पूजा में कलश स्थापना करने से पूजा का शुभ और मंगल फल हमें मिलता है। हमारे हिंदू धर्म में बिना कलश स्थापना के कोई भी धार्मिक अनुष्ठान मान्य नहीं होता है। इसलिए चारों नवरात्रि हो या अन्य कोई पूजा, कलश स्थापना हमेशा की जाती है। जिस पूजा में कलश की स्थापना होती है उस पूजा में 33 कोटि देवी देवताओं को निमंत्रण देने की आवश्यकता नहीं होती है। 33 कोटि देवी देवता उस कलश में विराजित होते हैं। नवरात्रि हो या कोई अन्य धार्मिक कार्य, जैसे गृह प्रवेश, शादी विवाह, दुकान का उद्घाटन, घर का उद्घाटन, दिवाली पूजा, चौथ की पूजा आदि अन्य धार्मिक कार्यक्रम में सबसे पहले कलश की स्थापना की जाती है। कलश स्थापना करने से पहले उस जगह को गंगा जल से पवित्र किया जाता है, फिर उसके बाद कलश स्थापना की जाती है। कलश स्थापना के बाद ही पूजा स्थान पर जिसकी भी आपको पूजा करनी है उनको स्थापित किया जाता है। कलश स्थापना करने से घर में, दुकान में, जहाँ भी आप कलश की स्थापना करते हैं वहाँ पर सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और सुख शांति के साथ समृद्धि भी हमेशा बनी रहती है। भगवान विष्णु अमृत कलश के साथ प्रकट हुए थे, इसलिए कलश में अमृतत्व की भावना रहती है। यही कारण है कि घर में शुभ अवसरों पर पूजा पाठ में कलश स्थापना कराई जाती है।
कलश ब्रह्मांड का प्रतीक माना जाता है। मान्यता है कि संपूर्ण देवता ब्रह्मांड में एक साथ विराजित होते हैं। यदि पूजन में कलश स्थापना होती है तो इसके माध्यम से समस्त देवी देवता हमारी पूजा में विराजित होते हैं। आइए जानते हैं कलश स्थापना में हमें किन किन सामग्री की आवश्यकता होगी। कलश स्थापना के लिए सबसे पहले हमें चाहिए चौकी, उसके बाद चाहिए लाल कपड़ा चौकी पर बिछाने के लिए, जल से भरा कलश, एक नारियल मोली लपेटा हुआ, पांच आम के पत्ते या पांच अशोक के पत्ते, कलश में डालने के लिए एक सिक्का, एक सुपारी, एक हल्दी की गांठ, तीन चार लौंग, थोड़े से चावल के अक्षत, कुमकुम। अब सबसे पहले चौकी पर गंगा जल छिड़क कर उस पर थोड़े से अक्षत रखने के बाद लाल कपड़ा बिछाएं। अब किसी प्लेट में भरकर थोड़े से चावल रखें, इस पर हम कलश की स्थापना करेंगे। अब इस चावल पर जल से भरा कलश रखें। अब इसमें सिक्का डालें, सुपारी डालें, हल्दी की गांठ डालिए, लौंग डालिए और थोड़े से चावल के अक्षत डाल दीजिए। इसके बाद थोड़ा सा कुमकुम इसमें डाल दीजिए। अब कलश पर पांच आम के पत्ते लगा दीजिए। डंडी वाला हिस्सा जल के अंदर की ओर रखना है और पत्ती का तीखा वाला मुंह बाहर की ओर रखना है। अब नारियल लीजिए, नारियल पर मोली लपेट दीजिए। नारियल पर मोली आपको नौ बार लपेटनी होती है। कलश स्थापना के नारियल पर नौ बार लपेटी हुई मोली धन लक्ष्मी का प्रतीक होती है। यदि आप नौ बार से कम मोली लपेटते हैं तो यह धन संपदा को छिन्न करती है। मोली लपेटने के बाद नारियल को कलश पर स्थापित करेंगे। नारियल का जो चौड़ा वाला हिस्सा होता है उसका मुख आपको कलश की ओर रखना है और जो तीखा वाला हिस्सा होता है उसे आपको ऊपर की ओर रखना होता है। यदि आपके पास आम के पत्ते नहीं हैं या आपके आम के पत्ते मिले नहीं हैं तो आप आम के पत्तों की जगह अशोक के पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कलश पर स्वास्तिक बनाएं। कलश पर स्वास्तिक बनाने के बाद कलश पर मोली बांध दीजिए। चलिए अब जानते हैं कलश में किन किन देवी देवताओं का स्थान होता है। कलश स्थापना में कलश पर रखा हुआ नारियल भगवान शिव के पुत्र कार्तिकेय जी का स्वरूप होता है। कलश स्थापना में नारियल पर लपेटी हुई मौली माता लक्ष्मी का स्वरूप होती है। कलश स्थापना में कलश पर रखे हुए आम के पत्ते अमृत का स्वरूप होता है।
कलश का सबसे ऊपरी भाग जो कलश का मुख होता है वह विष्णु जी का स्वरूप होता है, वहाँ विष्णु जी वास करते हैं। उससे थोड़ी सी नीचे लोटे के गले में भगवान शिव का स्थान होता है, वहाँ शिव जी विराजित होते हैं।
इसके बाद कलश का जो फैला हुआ भाग होता है वह ब्रह्मा जी का स्थान होता है, वहाँ ब्रह्मा जी वास करते हैं। इसके बाद कलश का जो पूरी तरीके का बाहरी सतह होती है वह तैंतीस कोटि देवी देवताओं का स्थान होता है, वहाँ तैंतीस कोटि देवी देवता वास करते हैं। कलश का जो पेंदा होता है वह भगवान शिव और माता पार्वती का स्थान होता है। कलश के पेंदे में भगवान शिव और माता पार्वती विराजित होते हैं। कलश पर बनाया हुआ स्वास्तिक चारों युगों का प्रतीक माना जाता है। कलश में जो जल भरा होता है वह इस बात का संकेत देता है कि उस जल की तरह हमारा मन भी शीतल और निर्मल बना रहे।
यदि आप ऐसे ना समझ पाए हो तो इस क्लिप के जरिए समझ सकते हैं कहाँ पर किस देवता का स्थान होता है। तो इस क्लिप को पूरा देख लीजिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इस तरीके से कलश स्थापना आप नवरात्रि में, जो चारों नवरात्रि होती है उनमें कर सकते हैं, गणेश चतुर्थी पर कर सकते हैं, करवा चौथ पर या अन्य किसी चौथ पर कर सकते हैं, गृह प्रवेश की पूजा में कर सकते हैं, दुकान के उद्घाटन में कर सकते हैं या किसी भी अन्य धार्मिक अनुष्ठान पूजा पाठ में, सभी तरीके की पूजा में आप इस तरीके से कलश की स्थापना कर सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो या वीडियो में बताई गई हुई जानकारी अच्छी लगी हो, उपयोगी लगी हो, तो इस वीडियो को अपने परिवार के अन्य लोगों के साथ शेयर अवश्य करें। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखें।